हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एग्जाम स्टेशन में। आज हम आपके लिए करंट अफेयर का जो एक बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, हरियाणा का बजट 2020 और 21 के लिए लेके आए हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करें। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हमारा फर्स्ट पॉइंट है हरियाणा बजट। जो सबसे पहला पॉइंट है तो कितना लंबा भाषण दिया, तो दो मिनट बत्तीस सेकंड, दो घंटे बत्तीस मिनट का मुख्यमंत्री जी ने भाषण दिया। और दोस्तों, हरियाणा बजट के बारे में जो महत्वपूर्ण पॉइंट हैं वे पढ़ेंगे। जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल, उन्होंने इस बार बजट पेश किया, क्योंकि पिछली बार पूछा गया था कि किस वित्त मंत्री ने बजट पेश किया, तो उनका नाम था कैप्टन अभिमन्यु। तो इस बार भी चांसेस हैं। तो दोस्तों, इस बार जो बजट है टोटल एक लाख बत्तीस हज़ार तीन सौ तैंतालीस करोड़ रुपए का बजट है, जो पिछली बार एक लाख बत्तीस हज़ार का था और इस बार सात पॉइंट सत्तर परसेंट ये इंक्रीज हुआ है। दोस्तों, ऐसा फर्स्ट टाइम हुआ है कि जिस टैब से पेश किया गया हो बजट। तो नेक्स्ट है दोस्तों, अठारह योजनाओं को ख़त्म कर दिया गया है इसमें। दोस्तों, जो पिछली जो अठारह योजनाएं थी उन्हें ख़त्म कर दिया गया। इस बार दोस्तों किसानों, कृषि, पशुपालन, डेयरी के लिए छः हज़ार चार सौ इक्यासी करोड़ रुपए बजट में दिए गए, जो पिछली बार से तेईस पॉइंट बानवे प्रतिशत अधिक है। तो दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं। जैसे जो मेन पॉइंट है जो याद रखने में, किसानों को बिजली पहले सात पॉइंट पचास मिलती थी, अब चार पॉइंट पचहत्तर मिलेगी। तो दोस्तों ये भी इम्पोर्टेंट है। सहकारी बैंकों के साथ साथ दोस्तों अब राष्ट्रीय बैंकों से भी बिना ब्याज के लिए कर्जा ले सकेंगे किसान, पर कुछ शर्तें लागू होंगी, वो मेंशन की जाएंगी। नेक्स्ट है दोस्तों हर शिक्षा बजट। शिक्षा बजट में इस बार जो दिया गया है वो दिया गया है उन्नीस हज़ार छः सौ उनतालीस पॉइंट अठारह करोड़ रुपए दिए गए, जो पिछला जो शिक्षा बजट था उससे अट्ठाईस पॉइंट साठ परसेंट अधिक है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों कौशल विकास बजट। तो दोस्तों इसमें आठ सौ सैंतालीस पॉइंट सत्तानवे करोड़ रुपए दिए गए हैं। नेक्स्ट है दोस्तों रोजगार के लिए इस बार चार सौ सोलह पॉइंट जीरो दो करोड़ रुपए दिया गया है। खेल बजट इस बार दोस्तों तीन सौ चौरानवे पॉइंट जीरो नौ करोड़ रुपए दिया गया है। दोस्तों इसमें जो इम्पोर्टेंट है याद करने के लिए, एक शिक्षा बजट है और रोजगार के लिए, कौशल के लिए, और जो टोटल कितने का बजट था, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो याद करना है दोस्तों। नेक्स्ट है, जिस परिवार की वार्षिक आय एक पॉइंट अस्सी लाख से कम या पाँच एक, या पाँच एकड़ से कम जमीन है, वो भी अब आयुष्मान भारत योजना का लाभ ले सकेगा। तो दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं इस बार आने के कि क्या क्या संशोधन हुए हैं। आयुष्मान भारत भारत की एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है स्वास्थ्य संबंधित। तो दोस्तों स्वास्थ्य बजट इस बार छः हज़ार पाँच सौ तैंतीस करोड़ का दिया गया है, जो तेईस पॉइंट जीरो तीन अधिक है पिछली बार से। तो दोस्तों नेक्स्ट है, जींद के पांडु पिंडारा को नया जंक्शन बनाने की घोषणा की गई है।
और नेक्स्ट है दोस्तों, महाविद्यालय में 24 घंटे निगरानी के लिए कितने सीसीटीवी कैमरे लगेंगे? तो वो 2000 सीसीटीवी कैमरे लगेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, चौवन जो मंडियाँ हैं उनको राष्ट्रीय कृषि बाजार से जोड़ा जाएगा। और दोस्तों, हर ब्लॉक में जितने भी हरियाणा के ब्लॉक होंगे वहाँ पराली खरीद केंद्र की स्थापना की जाएगी। नेक्स्ट है दोस्तों, कितने गोदामों में सीसीटीवी कैमरे लगेंगे चोरी को रोकने के लिए? तो बावन गोदामों में सीसीटीवी कैमरे लगेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, बड़ी मंडियों में क्रॉप डायर लगेंगे, जो क्रॉप डायर होते हैं वो लगेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पंचकुला का विकास एनसीआर की तर्ज पर होगा। जैसे आपको पता है कि स्मार्ट सिटी थी, हरियाणा ने डिसीजन लिया था कि मैं गुरुग्राम को अपने बजट पर स्मार्ट सिटी बनाएंगे, तो इसी तरह उन्होंने पंचकुला को एनसीआर की तर्ज पर विकसित करने का निर्णय लिया है। नेक्स्ट है दोस्तों, गौशाला का जो इस बार बजट है दोस्तों वो 60 से बढ़ाकर 50 करोड़ कर दिया गया है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। जो सीवरेज की सफाई के लिए होता है दोस्तों, इस बार हरियाणा में हाथ आदमियों द्वारा की जाती है और कितनों की मृत्यु भी हो जाती है, पर इस बजट में लिया गया है कि हाँ, जो आधुनिक मशीन उपकरण है वे खरीदे जाएंगे इसकी सफाई के लिए। नेक्स्ट है दोस्तों, बागवानी के दो उत्कृष्ट केंद्र स्थापित होंगे, तो दोस्तों इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है कितने केंद्र स्थापित होंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, झींगा किसानों के लिए prawn chilling and processing centre बनेगा, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है दोस्तों, जो जितनी भी नब्बे, आपको पता है कि नब्बे विधानसभा है हरियाणा में, सभी के विकास के लिए सालाना 80 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। तो हर हर साल 80 करोड़ का बजट है। जो हरियाणा की जीडीपी है उसका भारत में सात पॉइंट जीरो तीन का योगदान है दोस्तों। तो इस बार जो मुख्यमंत्री जी ने अनुमानित प्रति व्यक्ति आय रखी है वो एक लाख अस्सी हज़ार है कि इतनी प्रति व्यक्ति आय है हरियाणा की। तो दोस्तों इस बार एक जो इम्पोर्टेंट है, शिक्षा पर ज़्यादा जोर दिया गया है। जो आठवीं की बोर्ड परीक्षाएं हैं जो जिन्हें पहले बंद कर दिया गया था, अब दोबारा से शुरू हो गई हैं, अब आठवीं का भी बोर्ड लगेगा। और जो दोस्तों मिड डे मील का खाना मिलता है स्कूलों में, इस बार उसमें हर साल मतलब हर उसमें अब अब के बाद बेसन व पिन्नी के लड्डू तथा दिन में तीन दिन, पहले तीन दिन मिलता था दोस्तों दूध, अब प्रतिदिन शुद्ध दूध मिलेगा। अठारह नए कॉलेज बनाए जाएंगे दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, तीन से पाँच वर्ष के बच्चों के लिए चार हज़ार प्ले स्टेशन खुलेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, एक लाख अस्सी हज़ार से कम वार्षिक आय वाले परिवार के बच्चों की नौ से बारह तक की कक्षाओं की फीस जो भी शुल्क होगा वो फ्री होगा। तो दोस्तों इस बार शिक्षा पर बहुत ही जोर दिया गया है। जो नेक्स्ट पॉइंट है, विज्ञान की शिक्षा ग्रहण करने वाले छात्रों के निःशुल्क यात्रा उपलब्ध कराई जाएगी। जैसे कॉलेज तक के खर्चा होगा जो भी वो फ्री होगा, जो भी विज्ञान की लेंगे साइंस के। नेक्स्ट दोस्तों, जो सब्जी मंडियों में है महिलाओं के लिए दस परसेंट आरक्षण दिया गया है कि महिलाओं का स्थान आरक्षित होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, जो इम्पोर्टेंट है बड़ा ही, राजकीय अभियांत्रिक महाविद्यालय कहाँ स्थापित होगा? तो ये पन्नीवाला पन्नीवाला पोटा सिरसा में स्थापित होगा, जो कि एक आदर्श कौशल केंद्र है आधुनिक। नेक्स्ट है दोस्तों, इस बार कैथल, सिरसा, भिवानी, जींद, महेंद्रगढ़ और गुरुग्राम में मेडिकल कॉलेज ओपन होंगे, तो इम्पोर्टेंट हो जाता है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, अब हरियाणा में सभी लोगों की शारीरिक फ्री जांच होगी, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल होंगे उनमें फ्री शारीरिक जांच होगी। तो दोस्तों इस बार जो एमबीबीएस की सीटें हैं वो 1710 कर दी गई हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट है दोस्तों, एस वाई एल के मुद्दे के लिए 1000 करोड़ रुपए दिए गए। तो दोस्तों आप सभी को पता ही एक इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, जो हमारा पंजाब के साथ विवाद चला हुआ है, शंभू बॉर्डर पर विवाद चला हुआ है, और एस I L का मतलब होता है सतलुज यमुना लिंक है। तो दोस्तों ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है दोस्तों, 1000 इंग्लिश मीडियम स्कूल खुलेंगे हरियाणा में, एक बहुत बड़ी बात है। 1000 इंग्लिश मीडियम, जो इंग्लिश की शिक्षा पर ज़्यादा जोर दिया गया है, कोई नया टैक्स नहीं लगा। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट हो जाता है, पूछ भी सकता है कि इस बार कौन से नए नए टैक्स लगे, तो कोई नया टैक्स नहीं था। नेक्स्ट है दोस्तों, 2 साल के अंदर हरियाणा में 1 लाख तो नौकरियां निकलेंगी और जो निजी क्षेत्र है उनमें 25,000 नौकरियां बाहर हरियाणा के युवाओं को देने का लक्ष्य रखा गया है। तो दोस्तों ये इम्पोर्टेंट फैक्ट पढ़ लेते हैं। जैसे जो संभावित घाटा है वो कितना रहा है, 15,373 करोड़ का घाटा रहा है। और जो 2020 में प्रदेश पर कर्जा है वो एक लाख अठानवे हज़ार सात सौ करोड़ है। और जो 19-20 के बजट के दौरान था वो एक लाख छिहत्तर हज़ार आठ सौ बत्तीस था। तो दोस्तों इस बार इंक्रीज हुआ है कर्जा। नेक्स्ट है दोस्तों, कुल राजस्व की प्राप्ति कितनी हुई, तो एक लाख निन्यानवे उन्नीस हज़ार सात सौ इक्यावन करोड़ रुपए की प्राप्ति हुई। और दोस्तों खर्च भी टोटल इतना ही हो गया, जितने की प्राप्ति हुई थी उतने का ही खर्च हो गया। और जो वेतन और पेंशन पर खर्च किए हैं वो छत्तीस हज़ार बारह करोड़ रुपए खर्च किया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट पढ़ते हैं। किसान कल्याण प्राधिकरण में जो महिलाओं के लिए विशेष सेल बनेगी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट दोस्तों जो इम्पोर्टेंट है, किन्नू पूछ लेगा कि कौन कौन सी फसल के लिए क्या दिया गया है, तो ये किन्नू, अमरूद और आम के बगीचों के लिए बीस हजार प्रति एकड़ का अनुदान दिया जाएगा। मोबाइल पशु चिकित्सा इकाई शुरू होगी। तो दोस्तों अब एक कॉल, एक ऐप बनेगी जिसके तहत आप कॉल कर सकते हो और पशुओं की चिकित्सा के लिए वहाँ पर तुरंत डॉक्टर पहुँच जाएगा। तो दोस्तों जो दुग्ध उत्पादक थे उनकी सब्सिडी पर चार से पाँच रुपये प्रति लीटर, पहले चार था दोस्तों, इस बार पाँच प्रति लीटर बढ़ा दिया गया है सब्सिडी। प्रदेश में पहला सहकारी टेट्रा पैक संयंत्र खुलेगा। तो दोस्तों कहाँ खुलेगा ये बाद में खुलासा होगा, पर खुलेगा जरूर सहकारी टेट्रा पैक संयंत्र। नेक्स्ट है दोस्तों, अठानवे खंडों में, कितने खंडों में दोस्तों, अठानवे खंडों में एक एक नया संस्कृत वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय खुलेगा। तो दोस्तों संस्कृत पर काफ़ी जोर दिया जा रहा है, आप सभी को पता ही भी है, एक 2015 में यूनिवर्सिटी खुली थी मुंदरी, जो कि मुंदरी गांव में है, संस्कृत की यूनिवर्सिटी। मुंदरी कहाँ पे है? कैथल में है दोस्तों। ये तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों। कितने खंडों में खुलेगा? अट्ठानवे में खुलेगा। तो दोस्तों जिससे पहली बार शिक्षा पर दोस्तों पंद्रह परसेंट का खर्चा दिया गया है पूरे बजट में। दोस्तों नेक्स्ट है आरक्षण को लेकर है, जो एससी के छात्र हैं उनके लिए 20 परसेंट सीट आरक्षित कर दी गई है, जो भी हॉस्टल होते हैं कॉलेजों के, जो बच्चों के लिए शुद्ध वाटर के लिए आरओ लगाए जाएंगे दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, कॉलेज यूनिवर्सिटी में जो भी एक लाख अस्सी हज़ार से कम आय वाले परिवार हैं, जो उनकी बेटियां हैं, उनके लिए शिक्षण शुल्क फ्री होगा दोस्तों। चौबीस नई इंटरनेट युक्त आईटीआई खुलेंगी। पंजाब भाषा को N S K U S F के अधीन किया जाएगा। तो पूछ सकते हैं पंजाबी भाषा को किसके अधीन किया जाएगा, तो ये N N S K U S F है। तो दोस्तों एक रोजगार पोर्टल खुलेगा हरियाणा के बेरोजगारों के लिए और वो बैसाखी पर खुलेगा। नेक्स्ट है दोस्तों, खिलाड़ियों को खुराक भत्ता दिया जाएगा ढाई सौ रुपये। तो दोस्तों आप सभी को पता है ढाई सौ में क्या होता है, पर ठीक है सरकार कुछ तो दे रही है। नेक्स्ट दोस्तों, हर सभी अस्पतालों में कैंसर रोगियों के लिए कीमोथेरेपी शुरू होगी। नेक्स्ट दोस्तों, दिल का दौरा जानलेवा न हो इसलिए सार्वजनिक स्थानों पर सर सोब्रिट्रेट की गोलियां जो कि दिल के दौरे के मरीज को दी जाती हैं मुफ्त में मिलेंगी हरियाणा में सार्वजनिक स्थानों पर। मेवात फीडर नहर का निर्माण होगा दोस्तों। तो दोस्तों कुछ फैक्ट हैं जो कि हरियाणा के बजट में या भारत में पहली बार हुए हैं। देश में पहली बार किसी विधानसभा में टैब से बजट पेश किया गया है। और दोस्तों हरियाणा में पहली बार ऐसा हुआ है किसी सीएम ने बतौर मंत्री, वित्त मंत्री बजट पेश किया है। नेक्स्ट है दोस्तों, 302 महत्वपूर्ण बिंदु थी जो हमारा सबसे विस्तृत बजट इस बार पेश किया गया। और दोस्तों एक नई पहल है इसमें, जो बजट में जो भी विधायकों ने सुझाव दिए हैं उनका सुझाव उनके नाम के साथ प्रस्तुत किया गया। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, जितने नब्बे विधायकों को टैबलेट टैब दी गई थी और उन सभी को सभी की टैबों में बजट अपलोड कर दिया गया था दोस्तों। तो वो जो भी था पहली बार ऐसा हुआ है। तो दोस्तों आप सभी को पता ही है कि दो घंटे बत्तीस मिनट भाषण दिया था। तो दोस्तों ये विस्तृत जानकारी है जो हरियाणा का बजट पेश हुआ है, इससे बाहर कोई भी पॉइंट नहीं आएगा। जो मेन मेन पॉइंट थे वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा यूट्यूब पर शेयर हो, और इसको शेयर ज़रूर करना। और अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। यहाँ पर हम सिर्फ HSSC के लिए ही प्रिपरेशन करते हैं और जो कि हरियाणा police स्पेशल ग्राम patwari उनके लिए तैयारी करते हैं। तो I hope आपको अच्छा लगेगा। धन्यवाद।